गैंक्स्टर से नेता बने मुक्तार अंसारी का यूपी की जेल में आना अब तै हो गया कभी सेहत, कभी जांच का बहाना बनाकर पंजाब की रोपर जेल में रह रहे हैं मुक्तार अंसारी के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब सरकार को दो हफ़ते के भीतर मुक्तार अंसारी को यूपी भेजने का आदेश दिया है मुक्तार अंसारी बांदा या इलाहबाद की जेल में रह सकते हैं मुक्तार अंसारी पर कई मामले दर्ज हैं जिनके सुनवाई नहीं हो पा रही थी यूपी के पुलिस वाले हद खड़ी लगाकर जेल तक ले जाएंगे जिस यूपी मुक्तार अंसारी का नाम दरजनों पराधों में शामिल है अब उसी राज्य के अदालत मुक्तार के गुनाहों का हिसाब करेगी पंजाब की रुपर जेल में बंद मुक्तार अंसारी के लिए शुकरवार सुप्रीम कोट से बुरी खबर सुप्रीम कोट ने मुक्तार अंसारी को पंजाब की जेल से उतरप्रदेश के जेल में ट्रांसफर करने का आदेश दिया पंजाब सरकार को दो हफ़ते में मुखतार अंसारी को यूपी सरकार के हवाले करना होगा सुप्रीम कोट ने पंजाब सरकार को मुखतार अंसारी को दो हफ़ते में उत्तर प्रदेश सरकार को सौपने का आदेश जारी किया है और पंजाब सरकार को दो हफ़ते में रोपड जेल से उन्हें उत्तरप्रदेश की बांदा जेल में इस्थानां तरित करना होगा बांदा जेल में उनका मेडिकल कराया जाएगा और उसके बाद उन्हें MPMLA कोट में पेश किया जाएगा जहां MPMLA कोट ये तैय करेगी कि मुखतार अंसारी को उत्तर प्रदेश की किस जेल में रखा जाए मुखतार अंसारी जनवरी 2019 से पंजाब की जेल में बंद है पंजाब में एक बिजनसमेन से रंगदारी मांगने के मामले में मुखतार की गिरफतारी हुई थी पुलिस प्रोडक्शन वाररेंट पर मुखतार को महली ले गई थी मामला अदालत में पहुँचा तो पंजाब सरकार के वकील ने मुखतार अंसारी के खराब सेहत का हवाला दिया मुक्तार अंसारी ने यूपी में जान का खत्रा बताया था और केस को ट्रांसफर करने के पील कित लेकिन सुप्रीम कोट में तलिले काम नहीं है और फैसला यूपी सरकार के पक्ष में हुआ अब मुक्तार अंसारी को यूपी के MP MLA कोट में पेश किया जाएक प्यूश पांडे TV9 भारत वर्ष दिले फिक्र आपकी सुमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ TV9 भारत वर्ष पर